Hello everyone, my name Sonam Sandhu and in this video मैं आपको बताने वाली हूँ राइटिंग टास्क 1 academic से रिलेटेड कुछ बहुत ही important knowledge. So guys, writing task 1 की ना आप लोगों ने काफ़ी मुझे भेजे हैं कमेंट्स कि मैम आपकी राइटिंग टास्क 2 की तो इतनी सारी वीडियोस हैं कि बस मैंने बैंड्स ब्रू मेथड देख लिया और पिक्स मेथड देख लिया और बस हो गया राइटिंग टास्क 2। ऐसे राइटिंग तो हम इजीली लिख पाते हैं, पर कुछ ऐसा ही डेवलप करो राइटिंग टास्क 1 के लिए। So try to understand guys, writing task 1 में अलग अलग टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस होते हैं। इन दिस वीडियो हम लोग डिस्कस करने वाले मैप्स और Diagrams से रिलेटेड vocabulary. जिन स्टूडेंट्स को नहीं पता कि मैप्स क्या होते हैं, Diagrams क्या होते हैं, फॉर दोज यार मैप्स और Diagrams होते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप रहते हो जलंधर में रहते हो आप, और जलंधर में आप मॉडल टाउन में रहते हो, तो मॉडल टाउन 50 इयर्स पहले कैसा दिखता था और आज मॉडल टाउन का मैप कैसा है, क्या-क्या चेंजेस आए पिछले 50 सालों में, वो चीज़ होती है मैप या Diagrams में। उन्होंने एक पर्टिकुलर प्लेस की बात कर ली और बता दिया कि उस प्लेस में 50 साल पहले क्या होता था और 50 साल बाद क्या-क्या चेंजेस आए हैं, वो होता है मैप और डायग्राम। यार ये वीडियो मैं इस तरीके से बना रही हूँ कि कोई भी बिगिनर भी आके देखे ना तो उसको लगे कि अगर नहीं भी पता ना मैप्स और Diagrams क्या है, और उसे पता चल जाएगा। सो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना अगर आप चाहते हो कि मैप्स और Diagrams में कभी भी प्रॉब्लम ना आए तो। So first of all let's say हमने एक रैंडम प्लेस ले ली है and the name of the place is North Avenue. Okay, so guys आज मैं ना बोर्ड पे बहुत ही टाइम बाद लिख रही हूँ, समवेयर अराउंड 2 इयर्स के बाद। सो, हो सकता है कि हैंड राइटिंग थोड़ी सी हैफजर्ट हो, so sorry for that, but I will try to do justice to it. So North Avenue is the name of the place. ठीक है, अब ये जो प्लेस है आप देखो, ये मैंने इस प्लेस का ना लेट से एक रैंडम लेआउट कुछ बना दिया। ठीक है, यहाँ पे था पार्क, इधर था फार्म्स, ठीक है, बस सेंटर में थोड़े सी कंस्ट्रक्शन हुई हुई थी हाउसेस, ठीक है, and there was a school here. अब ये तो था, this is the way North Avenue looked like in 1965। ठीक है, बट नॉर्थ एवेन्यू में काफ़ी सारे चेंजेस आए। अब देखो जैसे जैसे एक पर्टिकुलर जगह की डेवलपमेंट होती है, वो प्रोग्रेस करती है, तो चेंजेस भी आते हैं ना, है ना। सो चेंजेस आए तो 1965 में तो ऐसा दिखता था, बट अब हम बात करते हैं लेट्स से 2012 की। ठीक है, अब हमने यहाँ पे प्रेजेंट का कुछ भी नहीं बताया, इट्स 2012। अगेन ये भी पास्ट है और ये भी पास्ट है, है ना।
ये भी पास्ट की बात हुई, ये भी पास्ट। दैट मीन्स जब हम मैप को एक्सप्लेन करेंगे तो हम पास्ट टेंस ही यूज करेंगे। कौन-कौन सी फॉर्म्स यूज कर सकते हैं? Past simple, past continuous and past perfect. ये तीनों फॉर्म्स यूज करके हम एक्सप्लेन कर देंगे। मोस्ट कॉमनली यूज्ड फॉर्म कौन सी है? Past simple. और वो क्या है? जिसमें वर्ब की सेकंड फॉर्म लग जाती है किसी भी सब्जेक्ट के साथ, चाहे वो रीना हो, चाहे वो राकेश हो, चाहे वो दे हो, कोई फैमिली हो, कुछ भी हो, तो उसके साथ वर्ब की सेकंड फॉर्म में लगेगी। ठीक है, अब 2012 में क्या-क्या हुआ इस पर्टिकुलर मैप में वो देखते हैं। जो स्कूल की बिल्डिंग थी ना, वो थोड़ी सी एक्सटेंड हो गई है ना। क्या हुआ? एक्सटेंड हो गई। पहले कितना एरिया था? शॉर्ट सा था, अब वो बढ़ गया एरिया। अब जो हाउसेस थे पहले तो बस यहाँ पे थे, अब वो यहाँ पे भी आ गए, यहाँ पे भी आ गए। ओके, सो ये सारे हमारे क्या हो गए? हाउसेज हो गए। और ये वाला जो लेआउट था यहाँ पे एक सोसाइटी बन गई, हाई राइज सोसाइटी। ठीक है, अब ये स्ट्रीट है और ये एक गार्डन एरिया है। ठीक है, ये भी स्ट्रीट है। यहाँ पे स्कूल आ गया। ठीक है, अब इधर जो ग्रीन एरिया था वहाँ ग्रीन एरिया नहीं रहा, वहाँ क्या हो गया? शॉपिंग कॉम्प्लेक्स बन गया। यही तो होता है ना डेवलपमेंट के बाद। ज़्यादातर किसी भी जगह को आप देखोगे, जब कोई जगह डेवलप होती है तो ग्रीन एरिया तो सबसे पहले रिड्यूस हो जाता है। फिर भी उन्होंने कहीं ना कहीं हद तक सोचा कि यहाँ पे शॉप्स तो कर दी, और इधर एक कॉर्नर में एक और ग्रीन एरिया वहाँ पे कर दिया। ठीक है, सो दैट मीन्स हुआ क्या क्या, फार्म्स और पार्क जो थे, ठीक है, वो रिप्लेस हो गए with the shopping complex. So यार ये एक बेसिक लेआउट है जो मैं बता रही हूँ। Maps & Diagrams में ऐसा ही होता है कि उन्होंने आपके दो लेआउट्स दे दिए आपको, एंड एक लेआउट होगा जैसे फॉर एग्जांपल 1965 का, एक लेआउट प्रेजेंट लेआउट भी हो सकता है या फिर 2012 का। अगर यही हमारा प्रेजेंट लेआउट होता 2022 का तो फिर हम प्रेजेंट टेंस यूज करते, एंड यही अगर हमारा लेआउट वो हमें 2030 का कुछ बताते तो इन डैट केस हम क्या यूज करते। अगर वो 2022 का है तो प्रेजेंट टेंस यूज होगा, अगर 2030 का है तो हम यूज करेंगे is expected, is predicted. Okay, इस तरीके से वी आर गोइंग टू यूज। ये आपको क्लैरिटी मिल गई होगी। Now I am going to explain you the vocabulary.
So maps and diagrams में जब हम बात करें तो बेसिकली यहाँ पे हमें टोटल ऑफ 4 पैराग्राफ्स ही बनाने पड़ते हैं, ठीक है। किसी भी राइटिंग टास्क 1 का एक स्ट्रक्चर क्या होता है, that you need to understand. सबसे पहले आता है इंट्रोडक्शन, जिसमें जो भी क्वेश्चन में लिखा होता है ना, बस हम उसी चीज़ को पैराफ्रेज कर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल क्वेश्चन में लिखा है कि there is a layout, proposed layout for North Avenue area and how it looked like in 1950। So वो भी उन्होंने बताया हुआ है, तो हमने उसी चीज़ को पैराफ्रेज करके द गिवन Diagrams और द गिवन डायग्राम, ठीक है। अब Diagrams है तो आ जाएगा एक्सप्लेन, ठीक है, अगर डायग्राम है तो एक्सप्लेन, तो वो हमने वहाँ पे बता देना है। इंट्रोडक्शन में पैराफ्रेज करेंगे और पैराफ्रेज करके बस एक मेन थिंग बता सकते हैं, एक लाइन अगर हम चाहें, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। So it will show the developmental changes that occurred from 1950 to 2010, बस वैसा कुछ लिख देना है। It should not be of more than 22, in between 20 and 30 words. Then हमारा बॉडी पैराग्राफ 1 बनेगा, जिसे हम CP1 भी बोल देते हैं। Afterwards will have body paragraph 2, जिसे हम CP2 भी बोल देते हैं। देन बॉडी पैराग्राफ 3 नहीं बनता यहाँ पे, उसकी जगह पे हमारा आता है summary. So I know many learners what they do, they try to add body paragraph 3 as well, avoid करो उसे, इंस्टेड आप लास्ट पैराग्राफ लिख दो and that is like summary, ठीक है। समरी भी शॉर्ट ही होनी चाहिए, बस जो भी पूरे पैराग्राफ का क्रक्स था, जो भी पूरे टास्क का क्रक्स था कि क्या मेजर चेंजेस आए, बस वो हमने समरी में मेंशन कर देने। इन समरी लिखने के बाद हम उसे स्टार्ट कर देंगे। अगेन वो भी 30 वर्ड्स तक ही होना चाहिए। Now CP1 and CP2 50 to 60 words. Half changes जो हैं आप बॉडी पैराग्राफ 1 में, हाफ बॉडी पैराग्राफ 2 में एक्सप्लेन करोगे। अगर 2 इयर्स है तो 1960 आप एक्सप्लेन कर सकते हो CP1 में एंड 2010 आप एक्सप्लेन कर सकते हो CP2 में। या फिर आप ये भी कर सकते हो कि 1960 टोटल चेंजेस में लेट से वहाँ पे 4 थिंग्स हैं, हाउसेज हैं, पार्क हैं, स्कूल है, ठीक है, रोड्स हैं, रेलवे लाइन है। सो लेट से ये जो चीज़ें हैं इसमें से आपने हाफ बॉडी पैराग्राफ 1 में एक्सप्लेन कर दी एंड हाफ बॉडी पैराग्राफ 2 में। तो इस तरीके से आपका एक टोटल स्ट्रक्चर होना चाहिए किसी भी राइटिंग टास्क 1 का। और इसके बाद मैंने आपको हर एक चीज़ एक्सप्लेन करी ही है कि कैसे आप vocabulary यूज़ कर सकते हो, अगर पास्ट में है तो कौन से टेंसेज यूज़ करने हैं, प्रेजेंट में कौन से एंड फ्यूचर में क्या यूज़ करना है। सो, अभी मैं आपको एक्सप्लेन कर चुकी हूँ कि एक पर्टिकुलर प्लेस में 1965 में ऐसा था एंड 2012 में ऐसा था, पर अब इधर हम वोकैब कौन सी यूज़ करेंगे। सो फॉर एग्जांपल हमारे पास first thing is like buildings, ठीक है, So building से रिलेटेड हम क्या-क्या यूज कर सकते हैं? या तो बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन हुई है, या रेनोवेशन हुई है, या एक्सटेंड हो गई है, या डेमोलिश हो गई है, तो हमें उस तरीके के वर्ड्स यूज करने हैं। अब for buildings what all we can use, let us note down these words. First one is demolish. So it means कि बिल्डिंग को तोड़ दिया है, ब्रेक डाउन, मतलब आप समझ जाओ कि वो टूट गई है और अब दोबारा से न्यू कंस्ट्रक्शन होगी। Second word here is constructed. Okay, so building की कंस्ट्रक्शन हुई है। अब लेट से यहाँ पे क्या था, यहाँ पे एक ग्रुप ऑफ हाउसेस तो थे ही नहीं, सो इनकी तो कंस्ट्रक्शन हुई है ना, ये न्यू कंस्ट्रक्शन है, तो इसके लिए हम यूज कर सकते हैं कंस्ट्रक्टेड, या फिर हम यूज कर सकते हैं डेवलप्ड। अब लेट से कुछ रेनोवेशन हुई है, यहाँ पे ऑलरेडी पहले एक, अ, हाउसिंग एरिया था, बट वो रेनोवेट हुआ पूरा का पूरा और उसे हाई राइज सोसाइटी में कर दिया चेंज, सो रिप्लेस्ड। या फिर अगर वही एक पर्टिकुलर एरिया है, जैसे स्कूल है, इसका साइज पहले छोटा था और उसे बड़ा कर दिया है, तो हम क्या बोल सकते हैं, we can say either enlarged, we can also use the term extended. Sorry. अब नेक्स्ट इज रेनोवेशन। कोई एक जगह है जो पहले से ही बनी हुई है, बस उसमें उन्होंने क्या करा, थोड़ी बहुत रेनोवेशन कर दिए, थोड़ी बहुत चेंजेस कर दिए, तो वहां पे we can use the word renovated. So these are the words, basically these are the most commonly used words for buildings, कि बिल्डिंग से रिलेटेड डेमोलिश, ठीक है, constructed, developed, replaced, enlarged, extended, renovated, ठीक है। So we can use all these words. So the next one is forests and green area. अगर कुछ भी फॉरेस्ट या ग्रीन एरिया से रिलेटेड है तो वहां पे हम किस तरीके की वोकैब यूज कर सकते हैं, that I am going to explain now. So here the first word is, आपने बहुत बार सुना होगा कि बहुत सारे प्लांट्स जो थे वहां पे उन्होंने ग्रो करे। अब उसके लिए we can also use cultivated, cultivated, we can use planted, we can use grown, अगर हम थर्ड फॉर्म यूज कर रहे हैं, कल्टीवेटेड, प्लांटेड, ग्रोन, ठीक है। अब यहीं पे ये चीज़ होती है कि कल्टीवेट हो गए, प्लांट हो गए, ग्रो हो गए। सो, इसके अलावा हम लोग क्या यूज़ कर सकते हैं कि कभी-कभार ये भी तो होता है ना कि फॉरेस्ट को हम क्लियर कर देते हैं, है ना, पूरा ही फॉरेस्ट खाली। डिफॉरेस्टेशन क्या होती है कि सारे ट्रीज को कट डाउन कर दिया, तो वहाँ पे we can say forests were cleared, we can also say cut down, ठीक है। So all these words can be used for forest and green area. Cultivated, planted, grown, cleared, cut down. So आपको ये देखना है कि किस कॉन्टेक्स्ट में रिक्वायरमेंट है। अब जैसे यहाँ पे अगर हम देखें तो ये जो प्लांट पार्क है ये तो रिप्लेस हो गया था ना, ठीक है। लेट से ये फार्म्स की जगह फॉरेस्ट एरिया होता तो हम बोल देते हैं द फॉरेस्ट एरिया वाज क्लियर्ड, ठीक है, and converted into a shopping complex. Convert कर दिया था उसे एक शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में। सो, इस तरीके की vocab we can use for green area and forest area. Now will proceed to the next part. अब अगर हम किसी भी लेआउट की बात करें तो यार अब लेआउट है, कोई भी जगह है तो वहाँ पे रोड्स तो होंगे ही होंगे, रेलवे लाइंस भी होंगे और ब्रिजेस भी होंगे। अब उन सब चीज़ों के लिए हम कौन सी वोकैब यूज कर सकते हैं, that I will explain now. For roads, bridges या फिर रेलवे लाइंस, ठीक है। सो इधर वी कैन यूज, ये क्या हुआ, रोड्स बिल्ट हुए, ठीक है, डेवलप हुए, कंस्ट्रक्ट हुए, एक्सपैंड हुआ। फॉर एग्जाम्पल कहीं पे रोड ऑलरेडी बना हुआ है बट वहाँ के बाद कुछ भी कंस्ट्रक्शन नहीं थी, बट लेटर ऑन 50 इयर्स के बाद कंस्ट्रक्शन आई तो क्या हुआ, वो एक्सपैंड हो गया। और ये सेम टर्म हम यूज कर सकते हैं रेलवे लाइंस के लिए भी और ब्रिजेस के लिए भी। So built, develop, developed, constructed, expanded, इस तरीके से। एक और चीज हम यूज कर सकते हैं एक्सटेंडेड।
So these are the terms which can be easily used for roads, bridges, railway lines. अब एक लास्ट थिंग हमारे पास है and that is leisure activities. अब लेजर एक्टिविटीज से रिलेटेड कुछ ना कुछ हर जगह पे होता है, या तो लाइब्रेरी होगी कोई, या फिर कोई ग्रीन एरिया होगा, हो सकता है वहाँ पे कोई बहुत अच्छा पार्क हो, या फिर वहाँ पे हो सकता है कि कोई फन जोन हो, अम्यूजमेंट पार्क हो, सो कोई भी चीज़ हो सकती है। तो वो जो लेजर एक्टिविटीज़ हैं उनके लिए हम कौन सी वोकैब यूज़ कर सकते हैं, that I am going to explain now. So now the next one is leisure facilities. So जो लेजर फैसिलिटीज़ है उसमें क्या-क्या आ जाता है, कोई अम्यूजमेंट एरिया आ जाता है, पार्क आ जाता है, ठीक है, लाइब्रेरी आ सकती है, तो ये सारी लेजर फैसिलिटीज़ ही हैं। कोई ओपन जिम आ सकता है। तो लेजर फैसिलिटीज़ में हुआ क्या, let's say we are talking about open gym. So open gym setup हुआ, ठीक है, या बिल्ट हुआ, या डेवलप हो गया, बस these are the terms which we can use for leisure facilities. अगर आपको लगता है जो भी आज मैंने वोकैब बताई है उसके अलावा भी कुछ वर्ड्स हैं जो आपको लगता है हम यहाँ ऐड कर सकते थे, so do let me know in the comment section because it is going to help others as well. अब इस वीडियो के थ्रू आज आपको राइटिंग टास्क 1 academic के बारे में पता चला। राइटिंग टास्क 1 academic में one of the question types is maps and diagrams. वो Maps & Diagrams में हमने किस तरीके से लिखना है किसी भी चीज़ को, वो इसमें बताया गया है, ठीक है, कि वो कैप कौन सी यूज़ कर सकते हैं। अगर वो पास्ट टेंस में है तो हम वॉज वर यूज़ करेंगे, पैसिव वॉइस यूज़ कर सकते हैं, पास्ट सिंपल यूज़ कर सकते हैं, पास्ट कॉन्टिन्यूस या फिर पास्ट परफेक्ट। यही अगर वो प्रेजेंट में है तो we can use forms of present tenses. And last is future. Future में हम विल नहीं यूज करेंगे, will either use is expected, is predicted, is foreseen, इस तरीके के टर्म्स हम यूज करेंगे बिकॉज वो फ्यूचर प्रिडिक्शन है, वी आर नॉट श्योर कि ऐसा होगा ही होगा। दैट्स द प्रपोज्ड लेआउट, है ना, it is proposed, it is expected, है ना, इट इज प्रेडिक्टेड। सो इस तरीके की टर्म्स यूज करनी है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो ज़रूर एक लाइक कर देना and share this video with others, because इसमें मैंने आपको बिल्कुल बेसिक से बताया है आपने कैसे एक टास्क को अच्छी तरह लिखना है। Thank you so much for joining me today.